नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका bhavishya_coaching Sri_ganganagar के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, लास्ट क्लास में अपनों ने number system का टॉपिक शुरू किया था। उस number system के टॉपिक मैंने अपनों ने पढ़ लिया था binary को डेसिमल में कन्वर्ट करना, binary को Octal में और binary को हेक्सा में। फिर हमने देखा था कि डेसिमल को binary में बदलना, डेसिमल को Octal में बदलना, डेसिमल को Hexadecimal में बदलना। ये दोनों पार्ट अपनों ने कंप्लीट कर लिए थे। आज थर्ड पार्ट की बात करते हैं दोस्तों। जिन साथियों ने पहले वाली क्लास नहीं देखी, एक बार उस क्लास को देख लीजिएगा। जो भी साथी चैनल पे नए हैं दोस्तों, चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। अगर आपको इन क्लासेज की पीडीएफ भी चाहिए तो bhavishya_coaching Sri_ganganagar के यूट्यूब चैनल को आप टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब अगर बात करें आज के इस पार्ट में, आज अपने देखेंगे Octal को और Hexadecimal को। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज अपना जो है number system का जो पार्ट है वो सेकंड पार्ट है, सेकंड क्लास है, इसके बारे में बात करते हैं। एक दोस्तों सूचना सहायक की अगर तैयारी कर रहे हो तो ये एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की मैंने बुक निकाली है, आप इसको ट्राई कर सकते हैं। जो भी साथी सूचना सहायक की तैयारी करना चाहता है, क्योंकि सितंबर में एग्जाम है इसका, तो अगर तैयारी करना चाहते हैं तो bhavishya_coaching के एप्लीकेशन पे 23 तारीख से इसका livebatch स्टार्ट कर दिया है मैंने। ऑफलाइन बैच भी है और ऑनलाइन बैच भी है, आप ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज अपन बात करेंगे number system के आगे के कुछ पार्ट के बारे में। आज अपने सबसे पहले देखते हैं Octal टू अदर। तीसरा पार्ट हो जाएगा अपना, दो पहले कर चुके हैं अपने। तीन नंबर पे जो पार्ट आएगा वो क्या रहेगा दोस्तों, octal to other. Octal to other, octal to other में आज अपने देखेंगे सबसे पहले Octal to binary, फिर अपने देखेंगे octal to, octal to decimal, और फिर अपने देखेंगे octal to hexadecimal, octal to hexadecimal. ये अपने आज पहले पार्ट को देखते हैं। तो सबसे पहला पार्ट देखते हैं दोस्तों, Octal से binary की बात करें। दोस्तों अगर सबसे पहले पार्ट की बात करें Octal से binary, Octal से binary, Octal से अगर binary की बात करें तो Octal से binary में जाने के लिए जो हमारे पास डिजिट होती है, प्रत्येक डिजिट की binary, प्रत्येक डिजिट की binary.
तीन अंकों में लिखते हैं। प्रत्येक डिजिट की binary तीन अंकों में लिखते हैं। ये सिर्फ ना आपको एक ही बार याद रखना है। ये जैसे एक दो बार अभ्यास करोगे ना, ये ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएगा। तो ऑक्टल से binary में जाने के लिए प्रत्येक डिजिट की binary कितने अंकों में लिखते हैं दोस्तों? तीन अंकों में लिखते हैं। कैसे लिखते हैं आइए समझते हैं। सबसे पहले एक आपको ऑक्टल संख्या दी गई है फोर और सेवन। कौन सी संख्या है? ऑक्टल संख्या। इसको अगर किसमें बदलना हो, binary में, binary का बेस कितना होता है? दो होता है। यानी कि एक ऑक्टल संख्या है फोर सेवन, इसको अगर किसमें बदलना हो, binary में बदलना हो, तो हम प्रत्येक डिजिट को तीन अंकों में लिखेंगे। प्रत्येक डिजिट का मतलब दोस्तों यहाँ पर किससे है? चार और सात से है। यानी कि हमारे पास दो डिजिट है, प्रत्येक डिजिट को हम तीन अंकों में लिखेंगे। अगर किसमें जाना हो, binary में जाना हो, तो हमारे पास दो डिजिट है, एक है फोर और एक है सेवन है। इस सेवन की binary भी तीन डिजिट में आएगी, इस फोर की binary भी तीन डिजिट में आएगी। कैसे लिखेंगे? आपको कुछ नहीं करना, राइट साइड से काउंटिंग शुरू करना है और स्टार्टिंग एक से करेंगे। एक का डबल कर दो दो, दो का डबल कर दो चार, ये तीन डिजिट हो गए। सेम आप इसी टास्क को रिपीट करेंगे, एक, एक का डबल दो, दो का डबल चार। यानी कि ये जो डेफिनेशन लिखी थी कि प्रत्येक डिजिट की binary तीन अंकों में लिखेंगे, तो अपनों ने तीन अंकों में लिखी है। इधर भी कितने में लिखी है? तीन में। अब इसमें से आंसर कैसे निकालेंगे? अपने को टोटल चाहिए सात। टोटल कितना चाहिए? सात। इनमें से ऐसी कौन कौन सी डिजिट है जिनको जोड़ने से सात हो सकता है? इनमें से कौन कौन सी डिजिट है जिनको जोड़ने से क्या हो जाए, सात हो जाए। तो देखो अगर मैं चार अकेला लेता हूं तो चार हो जाएगा, चार और दो को जोड़ता हूं तो छह होगा। मुझे सात तक पहुंचना है तो मुझे इन तीनों संख्याओं को प्लस करना पड़ेगा। और आगे नियम क्या कहता है कि जिन जिन संख्या की आपको रिक्वायरमेंट है उनके नीचे वन लगा दो, यानी कि जोड़ में टोटल में जो संख्या शामिल हो रही है उनके नीचे वन लगा दो, जो संख्या शामिल नहीं होती उसके नीचे जीरो लगा दो। अब जीरो तो इसलिए नहीं लगा सकते दोस्तों क्योंकि हमारे पास क्या है, सात तक जाना है। सात तक जाने के लिए चार भी चाहिए, दो भी चाहिए और एक भी चाहिए। तो चार और दो छह और एक सात, तो हमारे पास ये आंसर आया। इधर देखते हैं क्या है, चार। इस चार तक जाने के लिए दो और एक की रिक्वायरमेंट है क्या, या दो और एक से चार हो सकता है? नहीं, तो दो और एक कितने में, तीन। अपने को जाना कितने तक है, चार तक जाना है, तो जिसकी आवश्यकता है उसके नीचे वन लगा दो। चार के अलावा दो की जरूरत है क्या, चार में दो जोड़ोगे तो छह हो जाएगा। अपने को कितना चाहिए दोस्तों, चार चाहिए। चार में एक जोड़ोगे तो पांच हो जाएगा, लेकिन अपने को तो सिर्फ कितना चाहिए, चार। तो जिनकी रिक्वायरमेंट है ना उसके नीचे वन लगा दो, और जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं है उसके नीचे जीरो लगा दो। तो हमारे पास जो सही आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, one double zero triple one. ये हमारे पास क्या आ गई दोस्तों, binary आ गई, one double zero triple one. वापस रिपीट कर देता हूँ, प्रत्येक डिजिट की binary कितने अंकों में लिखेंगे, तीन अंकों में।
प्रत्येक डिजिट का मतलब किससे है? चार और है सात से है। सात को भी तीन अंकों में लिखेंगे और चार को भी तीन अंकों में लिखेंगे। कैसे लिखेंगे? राइट साइड से एक काउंटिंग लिखना शुरू करेंगे और काउंटिंग की शुरुआत हमेशा एक से होगी। एक का डबल दो, दो का डबल चार, चार का डबल आठ, आठ का डबल सोलह, सोलह का बत्तीस, इस तरीके से अपने आगे कंटिन्यू करेंगे। अब एक सवाल और देखते हैं। मान लो थ्री फाइव और सिक्स दिया हो, थ्री फाइव और सिक्स है, ये एक ऑक्टल संख्या है, इसको किसमें बदलना हो? binary में बदलना हो। ऑक्टल संख्या है, किसमें बदलना हो? binary में बदलना हो। तो कैसे करेंगे? थ्री फाइव और सिक्स, प्रत्येक डिजिट को तीन अंकों में लिखेंगे, एक दो चार, एक दो चार, एक दो चार। यहाँ अपने को टोटल कितना चाहिए? छः चाहिए, तो मैं चार का भी सारा ले सकता हूँ और दो का भी सारा, छः हो गया। एक की अपने को आवश्यकता नहीं है इसलिए जीरो लगा दिया। इधर कितना चाहिए? पाँच। पाँच तक जाने के लिए चार और एक जरूरी है, तो चार भी चाहिए और एक भी चाहिए, दो की आवश्यकता नहीं है इसलिए नीचे जीरो लगा दिया। यहाँ तीन तक जाना है, तीन तक जाने के लिए चार की आवश्यकता नहीं है, दो और एक की आवश्यकता है। ये हमारे पास दो सौ के आगे binary आ गई। क्लियर होगी बात? क्लियर हो गया होगा कि प्रत्येक डिजिट की binary कितने अंकों में लिखेंगे? तीन अंकों में। ये बातें थी रूल्स रेगुलेशंस की, अदरवाइज आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। मैं ऑक्टल की पूरी binary लिख देता हूँ। एक की binary अगर लिखनी हो तो क्या होता है, पहले जीरो से स्टार्ट कर लेते हैं। जीरो को तीन अंकों में लिखोगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों? जीरो। एक को लिखोगे तो आप बताइए क्या होगा, डबल जीरो वन हो जाएगा। दो की binary क्या हो जाएगी? जीरो वन और जीरो हो जाएगी। तीन की binary क्या हो जाएगी? जीरो डबल वन हो जाएगी। ये देखो तीन की binary क्या आ गई? Zero double one. चार की binary क्या हो जाएगी? वन डबल जीरो। ये देखिए अपनों ने निकाली थी चार की binary वन डबल जीरो। पाँच की binary क्या हो जाएगी? वन जीरो वन। ये अभी अपनों ने निकाली है पाँच की binary वन जीरो वन। छः की binary क्या हो जाएगी? डबल वन जीरो। ये अपनों ने छः की binary निकाली है। और सात की binary क्या हो जाएगी दोस्तों? ट्रिपल वन। क्या हो जाएगी? ट्रिपल वन। ये सब अपनों ने सात की binary निकाली है। तो ये ऑक्टल है, कुछ भी नहीं है, बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है। अगर आप अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो एक बार इसको पढ़ लीजिएगा। जिन स्टूडेंट्स ने तैयारी की हुई है उनको तो लगता है सबसे आसान टॉपिक है, जो पहली बार पढ़ रहे हैं उनके लिए मैंने ये आपको पूरा कंसेप्ट बता दिया है। हो गया क्लियर? तो अभी अपनों ने बात की है कौन सी, ऑक्टल से किस में जाना हो, binary में जाना हो। आगे नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं। जो भी साथी लाइव बैठे हैं दोस्तों, क्लास को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। आगे दूसरा जो पार्ट है वो है octal to octal to decimal, octal to decimal. Octal से डेसिमल में जाने के लिए दोस्तों क्या करते हैं, आठ से गुणा करते हैं और ये गुणा कैसे करते हैं, पावर में करते हैं। अगर आपको ध्यान हो तो अपने ऑक्टल के स्थान पे हमारे पास क्या थी, binary, binary से डेसिमल में गए थे तो दो से गुणा किया था। अब ऑक्टल से डेसिमल में जा रहे हैं तो किससे गुणा करेंगे, आठ से गुणा करेंगे। अब आठ से गुणा करने के लिए हमारे पास क्या नियम है, अभी एक संख्या अपनों ने देखी थी चार और सात, ये हमारे पास दोस्तों कौन सी संख्या है, ऑक्टल। जाना किसमें है, डेसिमल में। डेसिमल का बेस कितना होता है, दस। डेसिमल का बेस कितना है, दस। ऑक्टल से डेसिमल में जाने के लिए नियम क्या है, आठ से गुणा करेंगे। कैसे करेंगे देखिए, इधर चार है और इधर क्या है, सात है। आठ की पावर से गुणा करोगे तो राइट साइड से काम स्टार्ट करोगे, आठ की पावर जीरो से गुणा कर दो और आगे चलोगे तो आठ की पावर एक से कर दो, और आगे जाओगे तो आठ की पावर दो से, तीन से, चार से, ऐसे चलते जाएंगे। आठ की पावर जीरो हल करोगे तो क्या हो जाएगा, एक। आठ की पावर एक का मतलब क्या है, आठ। अब इस आठ को ऊपर चार से मल्टीप्लाई कर दो, इस सात को ऊपर, इस एक को ऊपर सात से मल्टीप्लाई करो। कैसे करोगे, आठ इंटू चार फिर प्लस कर देना सात इंटू एक। देखिएगा आठ चौक बत्तीस है प्लस है सात है, हमारा आंसर क्या आ गया दोस्तों, थर्टी नाइन। ये हमारे पास आ गया डेसिमल। वापस रिपीट कर रहा हूँ, ऑक्टल को किस में बदलना हो, डेसिमल में। आठ से क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। आठ से जो मल्टीप्लाई करते हैं दोस्तों वो किस में करते हैं, पावर में। मल्टीप्लाई का नियम है राइट साइड से स्टार्ट करेंगे, आठ की पावर जीरो से आठ की पावर एक से। मान लो यहाँ दो डिजिट के स्थान पर तीन दिया होता तो आठ की पावर तीन से, चार दिया होता तो आठ की पावर चार से। जनरली जितने भी सवाल पूछे जाते हैं उसमें दो या तीन डिजिट तक दिया जाता है। जैसे तीन तक जाएंगे तो आठ की पावर जीरो का मतलब एक, आठ की पावर एक का मतलब आठ, और जैसे आठ की पावर दो करोगे तो चौंसठ हो जाएगा। तो जैसे जैसे संख्या बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपकी कैलकुलेशन भी क्या हो जाएगी, लेंथी हो जाएगी। क्लियर होगी बात। तो ये हमारे पास क्या हो गया, Octal to decimal. एक सवाल और करते हैं अपने, जैसे मान लो दो डिजिट की बात करें तो आपको दिया हो थ्री और टू, कौन सी संख्या हो, ऑक्टल हो, जाना किस में हो, डेसिमल में, और डेसिमल का बेस कितना होता है, दस। कैसे करेंगे, तीन है और इधर दो है, राइट साइड से शुरू करेंगे, आठ की पावर जीरो से आठ की पावर एक से। आठ की पावर जीरो क्या है, एक, और आठ की पावर एक क्या है, आठ। आठ को ऊपर तीन से करो, एक को ऊपर दो से मल्टीप्लाई करो, तो आठ इंटू तीन प्लस कर देंगे दो इंटू एक, तो क्या हो जाएगा, आठ दिए चौबीस प्लस तीन, आंसर हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, सत्ताईस, सॉरी।
आठ तीन चौबीस और दो एकम दो ही हो जाएगा ना, दो एकम दो, दो इंटू एक करेंगे तो दो, आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा देख लेना आप, हो गया क्लियर। तो ऑक्टल से किस में जाना हो, डेसिमल में जाना हो तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं, आठ से मल्टीप्लाई करते हैं, हो गया क्लियर। अभी अपनों ने जो बात की है वो पहले किसकी की है, ऑक्टल से binary की की है। दूसरा हमने बात की है ऑक्टल से डेसिमल की। अब जो बात करते हैं वो है हमारे पास क्या, ऑक्टल से hexadecimal, octal to hexadecimal, octal to hexadecimal. Octal से हेक्साडेसिमल दोस्तों आप डायरेक्ट नहीं जा सकते, इसलिए बढ़िया ऑप्शन ये है कि ऑक्टल की पहले क्या निकाल लो, binary, और binary से आप हेक्सा में जाओगे तो कितने के पेयर बनाने पड़ते हैं, चार चार के पेयर बनाने पड़ते हैं। ये इससे पहले वाली क्लास है, उसमें मैंने बताया हुआ है कैसे। पहले आप ऑक्टल से किस में जाना चाहते हो, हेक्सा में, तो डायरेक्ट कोई स्टेप न होकर पहले ऑक्टल से किस में चले जाएं, binary में। जो binary आएगी उसके हम चार चार के पेयर बनाकर कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा दोस्तों, हेक्साडेसिमल। कैसे करेंगे सर, देख लीजिएगा। मान लो आपके सामने एक कॉमन अपने क्वेश्चंस ले रहे हैं फोर और सेवन, कौन सी संख्या है, ऑक्टल है, इसको किस में बदलना है, हेक्सा में, और हेक्सा का बेस कितना होता है, सोलह। अब चार और सात की पहले binary निकाल लेते हैं। आप सबको पता है चार की binary तीन अंकों में ऐसे निकालेंगे, एक दो चार, एक दो चार, चार की binary क्या हो जाएगी, वन डबल जीरो, और सात की binary क्या हो जाएगी, ट्रिपल वन। अब ये अपने पास जो संख्या आ गई वो क्या आ गई, binary, लेकिन अभी भी अपने को जाना है किसमें दोस्तों, हेक्सा में। अगर आपके पास binary हो और हेक्सा में जाना हो तो आप क्या करें, जो binary आपको दी हुई है उसकी राइट साइड से चार चार के पेयर बना दो, जो पेयर अधूरा है उसके आगे जीरो लगा लो। कैसे करोगे, एक दो चार आठ, एक दो चार आठ, इधर से हमारे पास क्या आएगा दो, और इधर आ जाएगा चार दो छः और एक सात। ये दोस्तों हमारे पास क्या आ गया, आंसर आ गया ट्वेंटी सेवन हो जाएगा किसका, फोर्टी सेवन का हेक्साडेसिमल। क्या किया था दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, ऑक्टल को हेक्सा में बदलना है तो ऑक्टल को हेक्सा में बदलने के लिए पहले क्या निकाल लो, binary. ऑक्टल की binary कैसे निकालते हैं ये अभी आप लोगों ने सीखा है। ऑक्टल से binary निकालेंगे तो प्रत्येक डिजिट की binary तीन अंकों में निकलेंगे। ये अपने पास ऑक्टल से किसमें आ गए, binary में। जब कोई संख्या binary आपके पास उपलब्ध हो और हेक्सा में जाना हो तो राइट साइड से चार चार के पेयर बनाते हैं। ये हमारे पास आंसर आ गया दोस्तों क्या, हेक्साडेसिमल। एक क्वेश्चन और करते हैं, लिखा हो फोर सिक्स और सेवन, फोर सिक्स और सेवन, चार की binary होती है वन डबल जीरो, छः की binary होती है डबल वन जीरो, सात की binary होती है ट्रिपल वन।
जाना किसमें है, हेक्सा में। क्या करेंगे, तीन तीन के पेयर बनाए, चार चार के पेयर बनाएंगे। ये पेयर बन गया और ये पेयर। क्या करोगे, एक दो चार आठ, एक दो चार आठ, एक दो चार आठ। ऊपर से क्या आ जाएगा, एक, इधर से क्या आ जाएगा तीन, चार और दो छः और एक सात। ये दोस्तों हमारे पास क्या आ गया, हेक्साडेसिमल आ गया। क्लियर होगी बात। तो ये हमारे पास कौन सा पार्ट आ गया, हेक्साडेसिमल पार्ट आ गया, ऑक्टल से हेक्साडेसिमल में। तो देखिए दोस्तों अभी अपनों ने बात की है, ऑक्टल से पहले binary में गए, ये binary के सारे नियम मैंने लिखे हुए हैं। फिर हम ऑक्टल से किस में गए, डेसिमल में, आठ से गुना किया। फिर हम ऑक्टल से किस में गए, हेक्सा में। डायरेक्ट जा नहीं सकते इसलिए पहले क्या निकाले हैं, binary, और फिर हमने कितने के पेयर बनाए हैं, चार चार के पेयर बनाए हैं। अब आगे आज जो स्टार्ट हुआ था क्लास, तब अपनों ने देखा था ये अपने सबसे पहले जो दो पार्ट है, एक ये जो बैच के बारे में मैंने आपको बता दिया दोस्तों, ये livebatch है सूचना सहायक का। इस बैच की अगर बात करें तो bhavishya_coaching एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करिए, वहाँ आप डेमो क्लासेज भी लगा सकते हैं, ये क्लास भी देख सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आगे बात करते हैं अपने इसी पार्ट के अंदर जो लास्ट पार्ट है अपना चार नंबर, वो बचता है दोस्तों कौन सा, हेक्साडेसिमल टू अदर। कौन सा है, hexadecimal to other, hexadecimal to other. अब हेक्साडेसिमल टू अदर में क्या करोगे दोस्तों, सबसे पहले क्या करेंगे अपने हेक्साडेसिमल टू किस में जाएंगे, binary में। फिर हम किस में जाएंगे, हेक्साडेसिमल टू डेसिमल में जाएंगे। और फिर हम क्या करेंगे दोस्तों, हेक्साडेसिमल टू ऑक्टल जाएंगे, hexadecimal to octal, hexadecimal to octal. Clear होगी बात। तो ये तीनों स्टेप देखते हैं। सबसे पहला देखते हैं हेक्साडेसिमल to binary है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं किसकी, hexadecimal to binary, hexadecimal to binary, hexadecimal to binary. चलिए हेक्साडेसिमल से binary की दोस्तों बात करें तो हेक्साडेसिमल से binary में जाने के लिए एक नियम है कि हेक्साडेसिमल की जो भी प्रत्येक डिजिट है, प्रत्येक डिजिट की binary, प्रत्येक डिजिट की binary, प्रत्येक डिजिट की binary चार अंकों में लिखो, चार अंकों में लिखते हैं। प्रत्येक डिजिट की binary चार अंकों में लिखते हैं।
प्रत्येक डिजिट की binary कितने अंकों में लिखेंगे? चार अंकों में। अभी अपनों ने पढ़ा था कि Octal से binary में जाना था तो तीन अंकों में लिख रहे थे। अब हम किस में जा रहे हैं? हेक्सा में, तो कितने अंकों में लिखोगे? चार अंकों में। जैसे मान लो एक हेक्साडेसिमल संख्या है ए नाइन, एक हेक्साडेसिमल संख्या है, इसको किस में कन्वर्ट करना है? binary में। और binary का बेस कितना होता है दोस्तों? दो। कैसे कन्वर्ट करेंगे? आप सबको पता है कि हेक्साडेसिमल में दस के लिए क्या लिखते हैं? ए, ग्यारह के लिए बी, बारह के लिए सी, तेरह के लिए डी, चौदह के लिए ई, पंद्रह के लिए एफ लिखते हैं। तो यहाँ पर आपके पास सिंबल क्या लिखा हुआ है? ए। ए का मतलब कितना है? दस, और इधर क्या है? नौ। अब आपको क्या करना है, प्रत्येक डिजिट की binary चार अंकों में। नियम क्या है? राइट साइड से काउंटिंग लिखो, एक, एक का डबल लिखो दो, दो का डबल लिखो चार और चार का डबल लिखो आठ। एक, एक का डबल दो, दो का डबल चार, चार का डबल आठ। वैसे इधर करें, एक, एक का डबल दो, दो का डबल चार, चार का डबल आठ। अब अपने को टोटल कितना चाहिए? नौ। नौ तक जाने के लिए नीचे कौन कौन सी संख्या है जिनको सिलेक्ट किया जाए ताकि हमारा टोटल नौ हो जाए। तो आठ को चाहिए, चार करोगे तो बारह हो जाएगा, चार छोड़ दो, दो करोगे तो दस हो जाएगा, दो भी छोड़ दो और एक करोगे तो नौ हो जाएगा। इसका मतलब जिन संख्या की आवश्यकता है उनके नीचे एक लगा दो, जिनकी आवश्यकता नहीं है उनके नीचे जीरो लगा दो। यहाँ कितना टोटल चाहिए दोस्तों? दस तक जाना है तो आठ तो चाहिए, आठ चार ले लोगे तो चार ज़्यादा हो जाएगा, बारह हो जाएगा, लेकिन अपने को कितना चाहिए? दस। दो चाहिए, बिल्कुल चाहिए, तो इसके नीचे एक, जीरो की जरूरत है नहीं है। ये हमारा दोस्तों क्या आ गया? binary आंसर आ गया। तो क्या आ गई binary हमारी? वन जीरो वन जीरो और triple one, sorry one zero one zero one zero one zero one double zero और वन। ये हमारे पास क्या आ गया दोस्तों? आंसर आ गया binary में। एक और क्वेश्चन देखते हैं। जैसे मान लो लिखा हो डी और एफ, एक हेक्साडेसिमल संख्या है, इसको किस में बदलना पड़े? binary में, और binary का बेस कितना होता है? दो। तो पहले ये देखो डी के लिए है क्या? तेरह, ये हमारे पास तेरह है, और ये एफ के लिए क्या है? पंद्रह है। अब इनको चार अंकों में लिखेंगे तो एक दो चार आठ, एक दो चार आठ, टोटल पंद्रह तक जाना है तो कौन कौन सी संख्या का सहारा लिया जाए? आठ चार दो और एक, टोटल पंद्रह हो गया। आठ और चार बारह, दो चौदह और एक पंद्रह। इधर तेरह तक जानी है तो कौन कौन सी संख्या का यूज करें? आठ भी चाहिए, चार भी चाहिए, बारह हो गया। दो करेंगे तो चौदह हो जाएगा, दो को छोड़ दो और एक को ले लो, तो ये हमारा दोस्तों क्या आ गया? आंसर आ गया डबल वन जीरो वन और फोर टाइम वन। कुछ नहीं करना आपने, सिंपल है, मैं इनकी binary लिख देता हूँ। हेक्साडेसिमल, हेक्साडेसिमल को चार अंकों में लिखते हैं। अगर जीरो की binary की बात करें तो क्या होता है? जीरो जीरो जीरो। वन की binary क्या होती है? जीरो जीरो वन। टू की binary क्या होती है? Zero zero one zero.
थ्री की binary zero zero one one, four की binary zero one double zero, five की binary zero one zero one, six की binary zero double one zero, seven की binary zero triple one, zero triple one, eight की binary one triple zero, nine की binary one double zero one, ten की binary यानी कि ए की binary one zero one zero, दस के बाद ग्यारह की binary one zero double one, बारह की binary double one double zero, तेरह की binary double one zero one, double one zero one देख लेना अभी, चौदह की binary ट्रिपल वन जीरो और पंद्रह की binary क्या होती है वन वन वन। ये हमारे पास हेक्साडेसिमल की कंप्लीट जानकारी मैंने आपको बता दी है। हो गया क्लियर? तो अभी अपनों ने बात की है हेक्साडेसिमल से binary, अब अपन बात करते हैं Hexadecimal to Decimal. क्या करेंगे, Hexadecimal to decimal, hexadecimal to decimal. Hexadecimal को किसमें बदलना हो, डेसिमल में। हेक्साडेसिमल से डेसिमल में जाने के लिए 16 से गुना करते हैं दोस्तों, और ये गुणा किसमें करते हैं, पावर में। कैसे करते हैं, पावर में। मान लो आपके पास एक हेक्साडेसिमल संख्या है ए नाइन है, हेक्साडेसिमल संख्या है, इसको कन्वर्ट करना है किसमें, डेसिमल में, और डेसिमल का बेस कितना होता है दस। नियम क्या कहता है, हेक्साडेसिमल से डेसिमल में जाने के लिए सोलह से गुणा करो। अगर अभी ध्यान हो तो मैंने पीछे वाले पार्ट में देखा था कि ऑक्टल से डेसिमल में गए थे तो आठ से गुणा किया था। अब हम क्या कर रहे हैं, हेक्साडेसिमल से डेसिमल में जा रहे हैं तो सोलह से गुणा करोगे। सोलह से गुणा करने का नियम क्या है ये देख लिया, ए और इधर नाइन है, इधर सोलह की पावर जीरो से गुणा कर दो और सोलह की पावर एक से गुणा कर दो। ए का मतलब आप सबको पता है कितना होता है दस, सोलह की पावर जीरो का मतलब एक और सोलह की पावर एक का मतलब सोलह। सोलह को ऊपर दस से करोगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा एक सौ साठ, और नौ को नीचे एक से करोगे तो नौ एकम नौ। हमारे पास जो आंसर आएगा वो आ जाएगा दोस्तों one six nine, one six nine, one six nine. ये हमारे पास क्या आ गया दोस्तों, डेसिमल आ गया वन सिक्स नाइन। क्लियर होगी बात। तो हमारे पास क्या है सोलह और दस, इसका मतलब क्या होता है, सोलह से गुना करेंगे। कैसे करते हैं, नियम ये है राइट साइड से शुरू करेंगे, पावर में लिखेंगे, जो पहली पावर होती है वो जीरो, उसके बाद वन टू थ्री इस तरीके से अपने कंटिन्यू करेंगे। हो गया क्लियर। तो ये अपनों ने कर लिया दोस्तों हेक्साडेसिमल टू डेसिमल है।
अब अपनों ने अभी जो स्टार्ट किया था इसमें तीन लिखे थे, ये भी मैंने आपको बता दिया, ये भी बता दिया। और लास्ट पार्ट बचता है कौन सा, hexadecimal to octal, hexadecimal to octal. चलिए लास्ट पार्ट है अपने पास क्या, hexadecimal to octal, hexadecimal to octal. अब अगर हेक्साडेसिमल से ऑक्टल की अगर बात करें तो हेक्साडेसिमल से आप डायरेक्ट ऑक्टल में नहीं जा सकते, इसलिए पहले आप क्या निकाल लो, binary, और बाद में कितने कितने के पेयर बनाते हैं दोस्तों, तीन तीन के पेयर बनाते हैं। कितने के पेयर बनाते हैं, तीन तीन के पेयर बनाते हैं। हेक्साडेसिमल से ऑक्टल में जाना हो तो पहले binary निकाल लो और फिर तीन तीन के पेयर बना लो। सर binary कैसे निकालेंगे, ये अभी अपनों ने बात की है कि binary निकालने का नियम क्या है, प्रत्येक डिजिट की binary चार अंकों में लिखकर आप बना सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं। हेक्साडेसिमल से ऑक्टल में जाना हो तो मान लो एक कोई संख्या है ए नाइन, इसकी पहले क्या निकालनी पड़ेगी अपने को, जाना किसमें है, ऑक्टल में, और ऑक्टल का बेस कितना है आठ, इसलिए पहले क्या निकाल लेते हैं अपने इसकी binary. पहले क्या निकाल लेते हैं, binary. binary निकालेंगे तो ए और नाइन, ए नाइन को चार अंकों में लिखेंगे, एक दो चार आठ, एक दो चार आठ, इधर दस है तो आठ और दो दस, इधर नौ है वन डबल जीरो वन, ये हमारे पास आ गई binary. अब जाना किस में है, ऑक्टल में जाना है। ऑक्टल में जाने के लिए कितने के पेयर बना दो, तीन तीन के पेयर बना दो, जो पेयर अधूरे हैं उनके आगे जीरो लगा दो। पूरी काउंटिंग लिख लो, एक दो चार, एक दो चार, एक दो चार। ऊपर वाले पार्ट से क्या आएगा, दो, इधर से चार और एक पाँच, और इधर से क्या आ जाएगा एक है। ये हमारा दोस्तों क्या आ गया, ऑक्टल, और ऑक्टल का बेस कितना होता है, आठ होता है। क्लियर हुई बात। तो आज जो अपनों ने बात की है दोस्तों वो कौन सी बात की है, सबसे पहले देखिएगा जो इससे पहले वाली क्लास थी number system की जो फर्स्ट क्लास है उसमें अपनों ने binary और डेसिमल पढ़ा, और अब जो number system की जो सेकंड क्लास है इसमें ऑक्टल और अपनों ने हेक्साडेसिमल के बारे में बात की है। क्या सर इतना ही होता है क्या? मेन जो कन्वर्जन है वो इतने ही होते हैं, लेकिन इसी में आगे वाला पार्ट है वो फ्रैक्शनल वाला पार्ट पूछ लेते हैं। कई बार मान लो जैसे सिंपल है, ये दे दे आपको डबल वन जीरो वन, इसको डेसिमल में बदलना हो तो ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं है, बड़े सिंपल से रूल है। ये अपने नेक्स्ट क्लास में देखेंगे कि जितने भी फ्रैक्शनल वाले number system हैं उनको कैसे कन्वर्ट करते हैं। कंप्लीट पार्ट बता दूंगा मैं आपको, फ्रैक्शनल वाले पार्ट में हम कैसे कैसे उसको कन्वर्ट करते हैं।
उसके बाद एक क्लास कोडिंग सिस्टम की अलग से लगा देंगे। कोई सवाल जैसे मान लो कॉम्प्लीमेंट पे पूछ लेते हैं, एडिशन पे पूछ लेते हैं, सब्ट्रैक्शन पे पूछ लेते हैं, यानी कि binary पर अरिथमेटिक ऑपरेशन कैसे कैसे कर सकते हैं उनकी भी अपन बात जरूर करेंगे दोस्तों। तो ये आज के बारे में हमने जो क्लास के बारे में देखा उसमें ये था कि हम डेसिमल को सॉरी Octal को डेसिमल में, Octal को binary में, Octal को हेक्सा में, और फिर हमने देखा हेक्सा को binary में, हेक्सा को डेसिमल में और हेक्सा को Octal में। याद रखने का बड़ा सिंपल सा तरीका है दोस्तों, क्या कर सकते हैं, Octal से हेक्सा में नहीं जा सकते और हेक्सा से Octal में नहीं जा सकते, इसलिए दोनों की binary निकाल लो और फिर पेयर बना लो। अगर आप Octal में जा रहे हो तो पेयर तीन तीन के बन जाएंगे, हेक्सा में जा रहे हो तो पेयर चार चार के बन जाएंगे। एक छोटा सा नियम बता देता हूँ, डेसिमल से जहां भी जाओगे भाग के जाओगे, भाग दे के जाओगे। डेसिमल में जब भी आओगे गुना करके आना पड़ेगा। जैसे अभी बात करें Octal से डेसिमल में आए, देखिए गुना करके आए हैं, किसे, आठ से गुना। डेसिमल से निकला, अगर आपको ध्यान हो तो डेसिमल से जब Octal में गए थे तो आठ से भाग दिया था, लेकिन अब अंदर जा रहे हैं तो गुना करने। इसका मतलब छह स्टेप तो सीधे याद हो गए अपने को। डेसिमल से जाओ तो भाग जाओ, भाग देते जाओ और भाग जाओ, आओ तो गुना करके आओ। फिर गुना किससे करेंगे, भाग किससे करेंगे, डेसिमल से जिसमें जा रहे हो उससे भाग कर रहे हो तो जिससे भाग दिया उसी से गुना कर लो। ये सारे के सारे स्टेप है। अपने इसका शॉर्टकट भी बता दूंगा लास्ट में, कंप्लीट में एक चार्ट बनवा दूंगा आपको, पहले एक बार इसको कंप्लीट पढ़ लेते हैं। तो ये जानकारी थी दोस्तों आज number_system के बारे में। बेसिक जो पार्ट था इसका वो अपनों ने कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद जैसे फ्रैक्शनल वाले आते हैं, आजकल फ्रैक्शनल वाले ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो फ्रैक्शनल वाले पार्ट पे भी अपने चर्चा करेंगे। और देखिएगा ये जो जानकारी थी मैंने आप सबको बता दी है। अगर आप सूचना सहायक की तैयारी कर रहे हैं तो ये बुक जरूर ट्राई कर सकते हैं, मार्केट में कहीं से भी ले सकते हैं। अगर बात करें इस बुक की, अगर आप ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज डाल दो, मैं आपको लिंक भेज देता हूं, वहां से आपके घर पर ऑनलाइन भी पहुंच जाएगी। Nine eight two eight zero three four one two nine इस नंबर पे आप व्हाट्सएप डालेंगे तो मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा और उससे आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं और आप कहीं मार्केट से परचेज करना चाहें तो आप परचेज भी कर सकते हैं। ये बुक है दोस्तों, ऑब्जेक्टिव बुक है। अगर आप थ्योरी के लिए पढ़ना चाहते हैं तो थ्योरी की भी बुक है। आप bhavishya_coaching Sri_ganganagar के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। bhavishya_coaching एप्लीकेशन और टेलीग्राम चैनल दोनों का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप दोनों को इंस्टॉल कर लीजिएगा, ज्वाइन करिएगा। आगे अपन जो नेक्स्ट क्लास है उसमें बात करेंगे किसके बारे में, फ्रैक्शनल वाले पार्ट के बारे में। तो दोस्तों क्लास आपको कैसे लगी मेन कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करना। दोस्तों आप जैसे मान लो क्लास शेयर करते हैं अपने दोस्तों से, इससे क्या होता है कि मुझे भी ये कॉन्फिडेंस मिलता है कि हाँ ठीक है कि जो भी मैं कंटेंट आप सब तक पहुंचा रहा हूँ, जो भी मैं बातें बता रहा हूँ, वो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए आप थोड़ा सा कोशिश करें क्लास को अच्छे से समझिएगा तो ये सारी चीज़ें समझ में भी आएगी, और अपने दोस्तों को अगर शेयर भी करते हैं तो इससे क्या होगा कि आप जितने भी आपके फ्रेंड सर्कल है उनके लिए भी ये जो मान लो कई बार क्या होता है कि कंसेप्ट जो चीज़ नहीं समझ में आती वो अच्छे से समझ सकते हैं दोस्तों। तो इसी उम्मीद के साथ कल एक फिर क्लास लेके आऊँगा, number system का जो पार्ट होगा वो थर्ड पढ़ेंगे, जिसमें अपने फ्रैक्शनल वाले पार्ट की बात करेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नई क्लास के साथ, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।